हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Sunil shorthand में। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो। तो आज हम लिखेंगे योजना पत्रिका का Sampadkiya होगा, जो कि चार सौ पैंसठ वर्ड टोटल है और स्पीड होगा अस्सी डब्ल्यू पी एम। तो सबसे पहले हम इसके सब चिन्ह को लिख लेते हैं, उसके बाद डिक्टेशन को लिखेंगे। तो चलिए देखिए, लिखना है संघीय, तो देखिए लिखेंगे संघीय, यह का लास्ट में सब चिन्ह लगा दिए हैं, संघीय हो गया। अब लिखना है संरचना, तो देखिए लिखेंगे संरच, घड़ी की दिशा में नौ, संरचना, आके मात्रा लगा लीजिए। लिखना है कि बात करते थे, तो देखिए लिखेंगे बात कर हो गया ते थे। अब लिखना है कि आम तौर पर, तो देखिए लिखेंगे आम तौर पर। अब लिखना है कि होता था, तो देखिए लिखेंगे होता था। तालमेल के रूप में, देखिए लिखेंगे तालमेल के हो गया रूप में, के साथ लिखना है तो देखिए लिखेंगे के हो गया साथ। विकसित लिखना है तो छोटा वाला लिखेंगे बी क छोटा वाला स हो गया त, विकसित। रणनीति लिखना है तो रणनीति का हिंदी भी देख लीजिए कैसे लिखा गया है, ताकि आपको टाइपिंग करने में कोई गलती ना हो। तो देखिए लिखना है रणनीति, तो रण हो गया नी ती से काट दीजिए। तौर पर लिखना है तो देखिए लिखेंगे तौर पर। प्रतिस्पर्धी लिखना है तो देखिए लिखेंगे प में पहले ही रख मतलब प्रति हो गया अस्परधि। अब लिख-, लिखना है कि पुनर्मूल्यांकित, देखिए लिखेंगे छोटा वाला पुनर् हो गया मूल्यांकित, अब इसे भी लिखेंगे मूल्यांकित। अनिवार्य रूप से लिखना है तो देखिए लिखेंगे अनिवार्य रूप से लिखना है तो रूप से काट दीजिए। अब लिखना है कि किया गया है तो देख लिखेंगे किया हो गया, इसमें गया हो गया है। अब लिखना है समायोजित, तो देख लिखेंगे स हो गया, मा हो गया, यो हो गया, जी हो गया, अगड़ के विपरीत दिशा में त हो गया, समायोजित। अब लिखना है स्वायत्त, तो देख लिखेंगे स हो गया, वा हो गया, य हो गया, त।
अब देख लीजिए, लिखना है कि नहीं करता है, देख लिखेंगे नहीं हो गया करता है। एकात्मक लिखना है तो देखिए लिखेंगे, लिखे कातमक। देखिए लिखना है पुनर्गठन, तो लिखेंगे पु छोटा वाला हो गया पुनर्गठन। अधिनियम लिखना है तो अधिनियम, अधिनियम हो गया। लिखना है कि कहा गया था, देख लिखेंगे क हो गया, हा हो गया, ग या था। बम्बई लिखना है तो देख लिखेंगे बम ब ई की मात्रा लगा दीजिए, बम्बई। निम्नलिखित लिखना है तो देख लिखेंगे निम्न हो गया लिखित। अब देख लिखना है कि महाराष्ट्र, तो लिखेंगे म हो गया, हा हो गया, इसलिए में रा हो गया, स हो गया, ट्र जोड़ लीजिए, महाराष्ट्र। अब लिखना है विकेंद्रीकरण, तो देखिए लिखेंगे विकेंद्री होगा, इसमें करण जोड़ लीजिए, क र आ घड़ी की दिशा में न। अब लिखना है कि होता है, तो देख लिखेंगे होता है। अब लिखना है कि स्वास्थ्य, तो देख लिखेंगे बड़ा वाला स्वा हो गया, स थ य। अब लिखना है स्वच्छता, तो देखिए लिखेंगे स्व हो गया, च हो गया, छ ता, स्वच्छता हो गया। अब लिखना है के साथ साथ, तो लिखेंगे देखिए के हो गया साथ साथ। अब लिखना है मस्तिष्क, तो देखिए लिखेंगे म हो गया सतिष्क। एक दूसरे लिखना है तो देखिए लिखेंगे एक हो गया दो हो स, ऐसे में रे की मात्रा, एक दूसरे। सामंजस्य लिखना है तो देखिए लिखेंगे सामन हो गया ज स य, सामंजस्य। अब लिखना है कि काम करते हैं, तो देख लिखेंगे का हो गया म हो गया, कर हो गया ते हैं, काम करते हैं। अब लिखन, लिखना है स्वायत्तता, तो देख लिखेंगे स्वायत्तता, स्वायत्तता। उत्तरदायी लिखना है तो देख लिखेंगे उत्तरदायी। अब लिखना है कि हो सकती है, तो देख लिखेंगे हो हो गया, स हो गया, क हो गया, ती है। तो चलिए अब डिक्टेशन लिखेंगे जो कि पाँच सेकंड बाद स्टार्ट होगा, तब तक के लिए आप रेडी रहें।
स्टार्ट। कुछ दशक पूर्व जब हम संघीय संरचना की बात करते थे तो आमतौर पर मन में उसका एक आयामी चित्र उभरता था, जिसमें सभी राज्यों के शीर्ष केंद्र पर केंद्र होता था। हमने शायद ही कभी इसे राज्य के बीच तालमेल के रूप में या फिर एक साथ विकसित होने और आगे बढ़ने की समान रणनीति के तौर पर देखा। हालांकि यह सहकारी और प्रतिस्पर्धी संघवाद पर आधारित संघीय संरचना का नवयुगीन दृष्टिकोण है, जिसे नीति आयोग के गठन के साथ परिभाषित और पुनर्मूल्यांकित किया गया है। अनिवार्य रूप से संघवाद दो सरकारों, एक क्षेत्रीय स्तर पर और दूसरा राष्ट्रीय स्तर पर को समायोजित करने के लिए एक संस्थागत तंत्र है। प्रत्येक सरकार अपने क्षेत्र में स्वायत्त है। भारतीय संविधान एक मजबूत केंद्र के साथ संघीय संरचना का प्रावधान प्रदान करता है। यह फेडरेशन यानी संघ शब्द का प्रयोग नहीं करता है और भारत को राज्यों का संघ के रूप में वर्णित करता है, जिसका अर्थ है कि कुछ एकात्मक विशेषताओं के साथ सहकारी स्वरूप संघ राज्य और समवर्ती सूचियां केंद्र और राज्य के दायित्वों और कार्यों का सीमांकन करती है। गुजरात और महाराष्ट्र राज्य एक मई को अपना स्थापना दिवस मना रहे हैं। संसद ने बम्बई पुनर्गठन अधिनियम 1960 पारित किया, जिसमें कहा गया था कि नियत दिन एक मई 1960 से गुजरात राज्य के रूप में जाना जाने वाला एक नया राज्य बनाया जाएगा, जिसमें बम्बई राज्य से निम्नलिखित क्षेत्र शामिल होंगे और उसके बाद उक्त क्षेत्र बम्बई राज्य का हिस्सा नहीं रहेंगे। शेष बम्बई राज्य महाराष्ट्र राज्य के रूप में जाना जाएगा।
दोनों राज्य पहली मई 2021 को अपनी स्थापना के इकसठ वर्ष पूरे कर रहे हैं। इन राज्यों पर प्रकाशित लेख पाठकों को पिछले छह दशकों के दौरान उनके विकास और परिवर्तन की यात्रा पर ले जाते हैं। संघवाद को संसाधनों के विकेंद्रीकरण के साथ लगातार केंद्र और राज्यों के बीच एक कठिन संतुलन बनाए रखना होता है। कमजोर कड़ी पर ध्यान देते हुए सभी को मजबूती प्रदान करना, स्वास्थ्य, स्वच्छता, रैंकिंग आदि के रूप में राज्यों के बीच स्वस्थ प्रतिस्पर्धा पैदा करना है। इसके पीछे उद्देश्य है एक संस्कृति और मूल्यों पर आपसी विश्वास जैसे नैतिक गुणों की श्रेणी विकसित करना और लोगों और नीतियों के बीच सहयोग की भावना बढ़ाना। यह एकता के साथ साथ विविधता को स्वीकार करना और सराहना है और साथ ही सीमाओं का सम्मान करने के साथ साथ सीमाओं से परे जाना है। ऐसी संरचना के लिए दी जाने वाली सबसे आम उपमा है। मस्तिष्क और शरीर के अंग जिस तरह से वे एक दूसरे के साथ संपूर्ण सामंजस्य से काम करते हैं, उसी प्रकार संघवाद की भावना मन और आत्मा भी है। पूरे शरीर के सुचारू संचालन और विकास के लिए प्रत्येक अंग दूसरे पर निर्भर हैं। विविधताओं और स्वायत्तता की मांग के प्रति उत्तरदायी राज्य शासन विधि ही सहकारी संघवाद का आधार हो सकती है। समाप्त।